नमस्कार साथियों, मैं श्याम कुमार। तो आज का वीडियो आप लोग के लिए खास, जिसमें से आप लोग को ECCE के बारे में आप लोग को बताएंगे, जिसमें से आप लोग को जो 19 तारीख को जो लेटर रिलीज हुआ था, जो आप लोग देख सकते हैं कि इस तरह से आप लोग को निर्देश अनुसार आप लोग को यहाँ पे दिया गया है, जिसमें से आप लोग को इस कोर्स में आप लोग को कराया जाएगा, जैसे में secondary और SR secondary और ECCE diploma, और इस तरह से आप लोग को एक और कोर्स है ECCE certificate. इस तो आप लोग जितना भी सेविका है अगर इच्छुक है इसमें आप लोग को जानकारी लेगा ना, तो हमारे वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। और इसको किस प्रकार से हम रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आज आप लोग को बताएंगे रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से करेंगे। और इसमें आप लोग को जो भी 12th से नीचे होंगे, मतलब 12th से नीचे होंगे वो उनके लिए कोर्स होगा 1 साल के लिए, और जो 12th से ऊपर होंगे उसके लिए 6 माह का कोर्स रहेंगे। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत मतलब ECCE course आप लोग के लिए आंगनबाड़ी सेविकाएं और सहायिका के लिए कराई जाएगी। तो आप लोग हमारे वीडियो में बने रहिए और किस प्रकार से हम रजिस्ट्रेशन करते हैं तो इसी के बारे में आज आप लोग के लिए जानकारी खास देंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं।
तो इस तरह से आप लोग गूगल खोल लीजिए। गूगल में सर्च आप लोग को करना है BBOSE। तो इस तरह से आप लोग को क्या करना है कि गूगल में BBOSE search कर लेना है, bbose.org। तो इस तरह से आप लोग को ये वेबसाइट सर्च करनी है। आप जैसे ही सर्च कीजिएगा तो आप लोग को इस तरह से खुलेगी। और यहाँ पे जो आप लोग को यहाँ पे रनिंग आइटम में यहाँ पे दिख रहा होगा जो आंगनबाड़ी सेविका एंड सहायिका अंडर ICDS, इस तरह से आप लोग को क्या करना है कि इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोग को यहाँ पे दिया गया है Login. तो Login करने के लिए Member Login, तो आप लोग को क्या करना है कि इसका Login करने के लिए आप लोग को विभाग से CC code और password भी आप लोग को जनरेट करके मिलेगी, जैसे में आप लोग को पोषण ट्रैक में मिला होगा। इसी तरह से आप लोग को CC code और password आप लोग को मिलेगी। ECC के तहत ही आप लोग को सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा। तो Login ID जो मिलेगी या आप लोग के कार्यालय से भी मिल सकती है, या आप लोग को इसमें देने के बाद आप लोग को यहाँ पे अपने से क्रिएट करने के लिए भी आप लोग को दिया जाएगा। तो अधिकतर आप लोग को आशा रखिए कि आप लोग को कार्यालय से आप लोग को जैसे पोषण ट्रैक में Login हुआ है और कोड मिली है, तो इसी तरह से आप लोग को ACC code आप लोग को कार्यालय से भी मिल सकती है। तो चलिए हम इसको किस प्रकार से अगर आप लोग को कोड मिल जाएगा और कोड मिलने के बाद आपको कोड ACC code और password तो मिल जाने के बाद आप लोग को Login करके दिखाएंगे किस प्रकार से। तो इसमें आप लोग को दिखाया गया है कि how to fill form. तो आप लोग को यहाँ पे इस तरह से आप लोग को यहाँ पे नीचे में दिखाया गया how to fill form. तो आप लोग को इसी के बारे में नीचे में दिया गया है। तो इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद आप लोग को यहाँ पे दिया गया है BBOSE ICDS admission form for Anganwadi Sahayika and Sevika under ICDS। तो इस तरह से आप लोग को यहाँ दिया गया है, जो आप लोग को यहाँ पे दिया गया है इसमें जो कोर्स कराई जाएगी, जो एडमिशन के लिए इसमें आप लोग को कोर्स दिया जाएगा, जो एडमिशन के लिए आप लोग को यहाँ पे दिखाया जा रहा है admission for secondary, SR secondary और ECC diploma और एंड ACC certificate. तो इस तरह से आप लोग को चार 4 कोर्स कराई जाएगी। तो आप लोग को इस चारों कोर्स में जो भी एडमिशन लिया जाएगा उसमें आप लोग को यहाँ पे इसके बारे में आप लोग को किस प्रकार से यहाँ पे हिंदी में जाननी है, तो इसी के बारे में आप लोग को रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से होगा और कैसे होगा, आप लोग खुद ब खुद रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो इसमें और भी वीडियो आप लोग के लिए बताएंगे, जो जैसे ही Login करने के लिए आएगी तो हम लोग कोशिश करेंगे कि अच्छे से अच्छे आप लोग को वीडियो बताया जाए। और यहाँ पे आप लोग को इसमें दिया गया है कि किस प्रकार से आप लोग यहाँ पे Login करना है और रजिस्ट्रेशन करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसको PDF पे क्लिक करते हैं। आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आप लोग को इस तरह से लोड हो जाएगा। और लोड होने के बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे दिया गया है BBOSE ICDS admission form. तो इस तरह से आप लोग को क्या करना है कि यहाँ पे नीचे में सबसे पहले आप लोग को यहाँ पे दिया गया है डैशबोर्ड। जैसे ही आप लोग Login होगा तो आप लोग को यहाँ पे डैशबोर्ड इसी तरह से आप लोग को दिखाई जाएगी। और दिखाने के बाद आप लोग को यहाँ पे एडमिशन फॉर्म इस तरह से खुल के आएगी। जैसे ही Login कीजिएगा तो जैसे मैं आप लोग को यहाँ पे बताए थे, जैसे मैं यहाँ पे हमने Login करने के लिए बात बोल रहे थे, यहाँ पे जो Login किया जाएगा किस प्रकार से, तो आप लोग जैसे ही Login कीजिएगा यहाँ पे तो आप लोग को इस तरह से पेज खुल के आएगी, जो एडमिशन फॉर्म इस तरह से आप लोग को रहेगी। आप जैसे ही अपना Login, जैसे मैं पोषण ट्रैक आप लोग Login करते हैं, इसी तरह से आप लोग को इसमें भी कोड मिलेगा। और मिले के बाद आप लोग को क्या करना है, Login जैसे ही कीजिएगा तो आप लोग के लिए Login करने के लिए यहाँ पे जो दिया गया न्यू एडमिशन, जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा न्यू एडमिशन पे, तो आप लोग को न्यू एडमिशन पे क्लिक करना है। और उसके बाद आप लोग को क्या करना है कि यहाँ पे admission form your secondary 10th यहाँ पे फिल कर सकते हैं। जैसे मैं आप लोग यहाँ पे दिया गया है English और यहाँ पे दिया गया है हिंदी, तो आप लोग कौन सा लैंग्वेज में चाह रहे हैं। और यहाँ पे select course, तो आप लोग कौन सा कोर्स सेलेक्ट करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पे आप लोग कोर्स सेलेक्ट कर सकते हैं जो आपका कोर्स लेना चाहते हैं, secondary या आप लोग का इसके बाद SR secondary था। इस तरह से आप लोग को 4 कोर्स दिया गया है। इसके बाद आप लोग को इसमें एडमिशन में इसी तरह से आप लोग को फॉर्म भरनी है। उसके बाद आप लोग को अगला में जाते हैं इस तरह से, तो आप लोग को यहाँ पे इस तरह से शो करेगा। आप जैसे ही शो करेगा तो इस तरह से आप लोग secondary अगर चूज करते हैं तो इस तरह से पेज खुल के आएगी, जो यहाँ पे नीचे नीचे टाइप से इस तरह से शो करेगा। तो आप लोग कौन सा चाहते हैं, secondary, ISR secondary, ECC diploma और यहाँ पे ECC certificate. तो इस तरह से आप लोग को खुल के आएगी, जिस पे आप लोग क्लिक कीजिएगा तो इस तरह से आप लोग को यहाँ पे फॉर्म जो न्यू फॉर्म जो है इस तरह से आप लोग को खुल के आ जाएगी। जिस तरह से आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे खुल के आ गई है। तो इस तरह से आप लोग अगर English में चाहते हैं तो अगर आप लोग English में भरना चाहते हैं तो यहाँ पे आप लोग के लिए English भी रहेगा, और जो आंगनबाड़ी English में नहीं भरना चाहते हैं, हिंदी में चाहते हैं, तो उसके लिए भी हम आप लोग को बताएंगे। तो यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे फर्स्ट नंबर कैंडिडेट नेम और इसके बाद डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे फादर नेम। तो इस तरह से आप लोग को दिया गया है। और उसके बाद आप लोग को नीचे में दिया गया है डेस्टिनेशन, मतलब पद, आप लोग कौन पद में भरना चाह रहे हैं, इस तरह से आप लोग को दिया गया है। और इस तरह से आप लोग को जो भी पूछ रहा है आप लोग को यहाँ पे डाल लेनी है। और आधार नंबर, यहाँ पे एड्रेस, जो भी आप लोग को यहाँ पे समझ में आ रहा है उसका जब भी हम लोग फॉर्म भरेंगे तो आप लोग को यहाँ पे शो करेंगे। ऐसे आप लोग को यहाँ पे सिर्फ दिखाया गया है कि इस तरह से आप लोग को भरना है। यहाँ पे मोबाइल नंबर, यहाँ पे ब्लॉक कौन सा ब्लॉक से है, तो इस तरह से आप लोग को आएगी। और आने के बाद आप लोग जैसे ही आप लोग यहाँ पे आ जाइएगा, उसके बाद यहाँ पे सब्जेक्ट डालिएगा, यहाँ पे भी सब्जेक्ट डालिएगा। तो इस तरह से जो जो सब्जेक्ट है उस पर आप लोग को डाल लेनी है। और डालने के बाद आप लोग को यहाँ पे CDPO office, उसके बाद आप लोग को यहाँ पे टिक आउट करना होगा। यहाँ पे फिर से यहाँ पे आप लोग को टिक आउट करना होगा। जो यहाँ पे दिख रहा है, मैं घोषित करता हूँ कि आवेदन पत्र में दिया गया विवरण तथ्य अभिलेख प्रमाण पत्र में मेरा व्यक्तिगत जानकारी एवं विश्वास्य में सही सत्य है। तो इस तरह से आप लोग को क्लिक करना है। आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आप लोग को फॉर्म फिलअप हो जाएगी। अगर आप लोग हिंदी में चाहते हैं तो इसी तरह से आप लोग को यहाँ पे हिंदी में भी दिया गया है, जो यहाँ पे SR secondary 12th, तो यहाँ पे जो भी 12th मतलब 12th से नीचे आया, 12th में होंगे अभी तक, उनके लिए ये फॉर्म डलाया जाएगा। और इस तरह से आप लोग को यहाँ पे दिखाया जा रहा है आवेदन का नाम और यहाँ पे जन्म तिथि, पिता का नाम, उसके बाद पद, वर्तमान पद, यहाँ पे इस तरह से आप लोग को डालनी है। जो इस तरह से आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे जो भी है, जो भी पूछ रहा है आप लोगों को पता ही होगा। आप लोग अगर English में नहीं चाहते हैं तो इस तरह से आप लोग को यहाँ पे जो हिंदी लैंग्वेज दिया गया है तो इस पर क्लिक करके इस तरह से हिंदी कर सकते हैं, या अगर आप लोग English चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके आप लोग इसको English भी कर सकते हैं। तो इस तरह से जो भी आप लोग को पूछा जा रहा है तो आप लोग को जैसे में आधार नंबर, ईमेल आईडी, यहाँ पे मोबाइल नंबर, यहाँ पे आधार में जो पता है आप लोग को वो डाल देना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे पूर्व उच्च शिक्षक योग्यता, मतलब इससे पहले जो आप लोग जो यहाँ पे पूर्व शिक्षा मतलब यहाँ पे डालना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे दिया गया पाठ्यक्रम के लिए विषय चयन, तो इस तरह से आप लोग को जो आप लोग विषय लिए होंगे उस तरह से आप लोग को यहाँ पे विषय डाल लेना है, 1 2 करके इस जो भी सब्जेक्ट हो इस तरह से सब्जेक्ट 1 2 3 करके यहाँ पे डाला हुआ है, आप लोग को डाल लेना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे टिक आउट कर लेना है। मैं घोषित करता हूँ कि मेरा आवेदन इस तरह से आप लोग को यहाँ पे बताई गई है। और इस तरह से आप जैसे ही सबमिट कीजिएगा तो आप लोग को आगे भी पेज खुल के आएगी। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे बताया गया है यहाँ पे ST secondary के लिए, और उसके बाद आप लोग को नीचे में बताया गया है आप लोग को डिप्लोमा कोर्स के लिए। तो इस तरह से आप लोग आवेदन यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आप यहाँ पे select course में EC diploma, इनके बारे में जो भी आप लोग को यहाँ पे पूछा जा रहा है तो आप लोग इस तरह से देख लीजिए और इस तरह से आप लोग को भर लेनी है। जैसे मैं आप लोग को यहाँ पे आवेदन का नाम, जन्मतिथि, पिता का नाम इस तरह से आप लोग को यहाँ पे बताई गई है। और यहाँ पे आधार नंबर, ईमेल आईडी जो भी हो आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे कि ये सब आप लोग को पता ही होगा। जैसे मैं पोस्ट ऑफिस, जिला जिला, इस तरह से आप लोग को ब्लॉक इस तरह से आप लोग को पूछा जा रहा है। और उसके बाद और नीचे में ही बताया जा रहा है कि आप लोग जैसे में आप लोग अगर आप लोग को ECC certificate course करना चाहते हैं तो इसके लिए आप लोग के लिए यहाँ पे भी इस तरह से दिया गया निर्देश जो आप लोग देख सकते हैं। इस तरह से सर्टिफिकेट कोर्स में भी सेम टू सेम भराएगा, जो जिस तरह से आप लोग यहाँ पे डाले हैं उसमें secondary और SR secondary और ECC यहाँ पे डिप्लोमा। तो इसी तरह से आप लोग को उस जिस जैसा वो फॉर्म है वैसा ही इस तरह से आप लोग को भी इसमें भी फॉर्म दिया गया है, जो इस तरह से आप देख सकते हैं। जो भी जिसमें आप लोग को पूछा गया था आवेदन का नाम, यहाँ पे जन्म तिथि, इसके बाद पिता का नाम, यहाँ पे पद, इस तरह से आप लोग को यहाँ से पूछा गया था। जो भी आप लोग को पूछ रहा है आप लोग को डाल लेनी है इस तरह से। और इसी तरह से आप लोग को आधार नंबर भी पूछा जा रहा है, यहाँ पे आधार में जो पता होगा वो आप लोग को डाल लेना है और इस तरह से आप लोग को डाल लेनी है। डालने के बाद आप लोग को क्या करना है कि यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो आप लोग को यहाँ पे मैं घोषित करता हूँ कि आवेदन का पत्र में दिया गया विवरण तथ्य अभिलेखन प्रमाण पत्र मेरे व्यक्तिगत जानकारी में विश्वासीय में सही सत्य है। तो इस तरह से आप लोग को पूछा जाएगा और उसके बाद आप लोग को टिक आउट करना है और सबमिट मार देना है। इस तरह से प्रॉब्लम होता होगा या आप जैसे ही ये फॉर्म आएगी तो आप लोग को जल्द से जल्द रजिस्ट्रेशन कराया जाएगा। जो जल्द से जल्द अगर जो भी हो आप लोग को जो भी कोर्स करना हो तो उसका फुल फिलअप आप लोग को करके बताई जाएगी। जैसे मैं यहाँ पे आप लोग को 4 कोर्स बताई गई है, जिसमें से secondary और SR secondary और यहाँ पे ECC diploma और यहाँ पे जो ECC certificate course. तो इस तरह से आप लोग को 4 दिया गया है। जो भी आंगनबाड़ी सेविका है वो अगर आप लोग फॉर्म भराना चाहिएगा तो हम आप लोग को हेल्प भी करेंगे, जैसे भी फॉर्म आप लोग को भरा जाएगा। तो thank you, हमारे वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।
Anganwadi Helpline.